वो मूल सरूप कैसे याद आएगा जिसको तुम भूल गए हो उसके लिए भगवान कृष्ण कहते है अकर्म में जियो तुम्हें मूल सरूप अपने आप याद आजाएगा कुछ मत करो अकर्म में जियो अकर्म में जिने का अर्थ क्या है उन्होंने दो तरह के कर्म बताए एक कर्म और दूसरा कहा अकर्म कर्म का अर्थ है करते हुए ये भाव रखना कि करने वाला मैं हूँ करते हुए आकरता हो जाना यानि कर तो रहा हूँ लेकिन मैं करने वाला नहीं हूँ